पहत्रीन और स्वादिश रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्कार, वेलकम टू सास बहु रेसिपीज आज हम बनाएंगे काले चने की चाठ हम इसे दो अलग-अलग तरीके से बनाएंगे दोनों ही रेसिपी बहुत टेस्टी हैं ये स्नैक रेसिपीज हैं जो स्वादिश्ट और बहुत पौश्टिक भी हैं काले चने में बहुत मात्रा में प्रोटीन, फाइबर, आयन, कैल्शम इत्यादी होता है चने को मैंने राद भर विगो कर रखा था फिर नमक डाल कर प्रेशर कुकर में तीन सीटी बजा रिए ये अच्छी तरह गल गय है, आलू को भी मैंने उबा लिया है चलिए शुरू करते है हमारी रेसिपी, एक गोल लेते हैं इसमें डालेंगे हमारे उबले हुए चने और आलू, एक कटोरी, अब इसमें डालेंगे, दो टेबल स्पून बारी कटी हुई प्यास, दो टेबल स्पून बारी कटा हुए टमातर, अब डालेंगे नमक स्वाज अनुसार, अधा टीस्पून लाल मिर्च पौडर, अधा टीस्पून धन्या पौडर, अधा टीस्पून जीरा पौडर, चुटकी भर काला नमक यानि ब्लैक सॉल्ट, चाट मसाला अधा टीस्पून, अब हम इन सब को अच्छी तरह मिलाएंगे अब डालेंगे हरा धन्या, पुदीना अब इसमें जाएगी गुड़ इमली की चट्नी आपको इसकी रेसिपी मेरे चैनल पर मिल जाएगी अब इन सब को अच्छे तरह मिलाएंगे और एक डिश में निकालेंगे अब इस पर मैं दही की चट्नी डालूगी दही की चट्नी में मैंने थुरा सा नमक, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ी से शक्कर डाली है इस तरह दही की चट्नी डालेंगे फिर डालेंगे हरी चट्नी आपको हरी चट्नी की भी रेसिपी मेरे चैनल पर मिल जाएगी ये हमारी स्वादिश चाट तयार है अब आप इसको तुरंट सर्फ कीजिए ये अब शुरू करते हैं दूसरी तरीके की चाट एक पैन लेंगे उसमें एक टेबल स्पून तेल लेंगे अब इसमें डालेंगे एक टी स्पून जीरा अब डालेंगे दो टेबल स्पून पारी कटा हुआ प्यास और प्यास को ट्रांस्परेंट होने तक पकाएंगे हमें इसको लाल नहीं करना है अब डालेंगे एक टी स्पून अदर गलहसन की पेस्ट और अच्छी तरह भुन लेंगे अदर कलहसन का कच्छापन जाना चाहिए अब इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून टामाटर बारिक कटा हुआ अब डालेंगे नमक स्वाधनुसार एक टी स्पून लाल मिर्च पौदर एक टी स्पून धन्या पौदर एक टी स्पून चाट मसाला पौदर एक टी स्पून जीरा पौदर चुटकी भर काला नमक और हम अब इन सब मसालों को अच्छी तरह भून लेंगे अब हम इन मसालों को पांच मिनिट ढख कर पकाएंगे हमारे मसाले अच्छी तरह पक गए हैं अब हम इसमें डालेंगे गुड़ी मिली की चट्मी दो टेबिल स्पून हरा धन्या पुदीना यह हम ज्यादा मात्रा में डालेंगे इससे हमारे चाट को बहुत ही बढ़िया स्वाद आएगा राधन्या पुदीना यह अब डालेंगे हरी चट्नी अब हम इन सब को अच्छी तरह मिलाएंगे अब इसमें जाएगा हमारी वाइल किये हुए चनी और आलो और अच्छी तरह मिक्स कीजिए अब हम इनको ठक कर पांच मिनित के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे ताके मसाले अच्छी तरह मिल जाएंगे पांच मिनित हो चुके हैं हमारी चाट तयार हो गई है चलिए हम इसको सर्फ करते हैं यह हमारी हेल्डी स्वार्दिष्ट चना आलू चाट तयार है इसे बनाइए खाईए और खिलाइए करते हैं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो गुरू नग्माट्स